दोस्तो अद्बुत आश्चेर जनकिन्तु सत्य की पुस्तक से आज जिनके जीवन की घटना क्रम को मैं आप सभी को सुनानी जा रहे हूँ उनका नाम है मधेश्वर प्रसाद सी जो पटना बिहार के रहने वाले हैं दोस्तो इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे के आगे की वीडियोज भी आपको हमेश्या मिलती रहें मधेश्वर प्रसाद जी बताते हैं कि पहले मैं विभिन अध्यात्मिक विचारों में मत भिन्यता के कारण समझ नहीं पाता था कि किसे सही माना जाए चमतकारों की कहानियां अलग दूविधा में डाल देती थी व्यज्यानिक दृष्टिकून कहता ऐसा कैसे संभव है दूविधा से घिरा अंतरमन किसे गहरे में ऐसा कोई विश्वस्निया आधार खोज रहा था जिसका आलमबन कर अध्यात्मिक मार्ग पर आगे बढ़ा जा सके ऐसे में जब अखंड जोती पत्रिका में त्यज्यानिक अध्यात्मे की विलिक्षन व्याख्यक मिली तो मैं सहज ही आकृष्ट होता चला गया पहली बार नौ दिनों का सत्र करने शान्ति कुझ पहुचा तो ऐसा प्राभावित हुआ कि जीवन दिशा ही पलट गई फिर तो मैं गुरुदेव का ऐसा भक्त हो गया लगता कि अपना सब कुछ उनको दे डालू तो भी कम ही है गुरुदेव को आज तक कितने ही रूपों में देखा सभी अविस्मर्णिये सभी प्रेडग बात उन दिनों की है जब पटना में शक्तिपिट बनाने की तैयारियां चल रही थी संकल्प लिया जाना था मधुरा से आदर्निय लीलापत शर्मा जी का लिखा हुआ पत्र देकर चितरंजन जी को हरी द्वार भेजा गया शांती कुझ पहुचकर गुरुदेव से मिले संकल्प की बात सुनते ही गुरुदेव आग बबला हो उठे उन्होंने डाट कर कहा किसने भेजा डरते हुए चितरंजन जी ने मधुरा से लाया हुआ पत्र दिखाया गुरुदेव उसी तरह फिर बोले लिलापत कौन है भाग जा शक्ति पीट क्या उसके बाप का है उसने लोट कर सारी घटना बताई मैंने सोचा मैं ही जाकर देखूँ हो सकता है उस समय कुछ वैसा कारण हो गया हो इस बार मैं स्वयम शांती कुझ पहुचा सबसे पहले जाकर आदर निय विरेश्व उपाध्याईजी से मिला उनसे सब बाते बताई और आगरह किया कि संकल्प के लिए समय निर्धारित कराए उन्होंने गुरुदेव से भेटकर संकल्प का समय ले लिया अगले ही दिन का समय मिला था सुबह सुबह तैयार होकर मैं गया लेकिन गुरुदेव ने मेरी तरफ देखा नहीं मेरे साथ उपाध्याईजी भी थे मैंने उनकी तरफ देखा वे भी हैरान थे काफी समय बीद गया तो उन्होंने गुरुदेव का ध्यान आकरिष्ट कराया ये संकल्प के लिए आये है गुरुजी ने बिना मेरी ओर देखे ही दो टुक जवाब दिया संकल्प नहीं होगा इतना कहकर मौन हो गए असमंजस की मनस्थिती में मैं वापस लौट आया मैंने उपाध्याईजी से पूछा कैसा टाइम लिया था आपने वे कहते तो क्या कहते वे खुद ही हैरत में थे मैं समझ नहीं पा रहा था कि अब आगे क्या करूँ लौट जाऊं या एक बार फिर प्रयास करके देखूं अगर बिना संकल्प के लौटना पड़ा तो लौट कर लोगों को क्या जवाब दूंगा सच सच बता भी दू तो संकल्प के लिए मना करने का कारण पूछा जाएगा तो क्या कहूंगा लोग तो यही सोचेंगे कि मेरी तरफ से कोई लापर बाही वर्ती गई है पूज्य गुर्दे द्वारा शक्ति पिट स्थापना के लिए इस कठोरता से मना करने के कारणों तक पहुचने के लिए मैं बेचैन हूँ उठा शुरू से आखिर तक सभी प्रयासों की समिक्षा की फिर आत्म विशलेशन की दृष्टी से अपने आपको टटोला कि शायद मुझ में ही संकल्प की पात्रता ना हूँ जिसके कारण कार्यबाधा आ रही हो गुरुदेव के क्रोध का कारण मैं हो सकता हूँ यह सोचकर मेरा अंतरमन विचलित हो उठा मन ही मन उनसे अनुने विने करने लगा कि कोई गलती हुई है तो बता देजिए मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे बहुत दुखी देखकर उपाध्याय जी ने समझाया निराश मत होई अब भी संकल्प का समय नहीं आया है बाद में देखा जाएगा अगले दिन मैं उदास मन से वापस पटना लोट आया करीब डेड महीने बाद माता जी की बाद से पुझ गुरुदेव द्वारा संकल्प को कठोरता पुर्वक रोके जाने का रहस से खुला मेरे वापस जाने के बाद गुरुदेव ने कहा था कि उस समय संकल्प लेने से मेरे जीवन और शक्ति पीट पर खत्रा आ जाता मैं समझता हूँ उस समय विरोध भाव रखने वाले कुछ व्यक्ति स्थानी अस्तर पर इतने अधिक प्रभाव शाली थे कि भिरने की स्थिती भी बन सकते थे अधि भौतिक दृष्टी से तो मैंने इतना ही देख सका इसके अलावा जो अधिदैविक और अध्यात्मिक अर्चने हो रही होंगी उनको तो गुरुदेव ही जान सकते हैं जै गुरुदेव